तो गाइस फाइनली सर्दियां बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी हैं एंड आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आपके शहर में अभी जो टेम्परेचर जा रहा है वो मिनिमम कितना जा रहा है। मैं अभी करंटली पटना में हूँ एंड आज का जो मिनिमम टेम्परेचर गया था वो 10 डिग्री तक गिरा था। एंड वेदर फोरकास्ट के हिसाब से अगर बात करें तो ये सर्दियाँ जो हैं और ज़्यादा बढ़ने वाली है, टेम्परेचर अभी और ज़्यादा गिरेगा। तो अगर आप भी बजट में रहते हो, एक अच्छा सा room heater ढूंढ रहे हो अपने घर को गर्म रखने के लिए, तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैंने दो room heaters बाय किए। पहला आज हम लोग देखने वाले हैं उषा का room heater का रिव्यू एंड ये आपको दो से ढाई हज़ार रुपये के बीच में अमेजॉन एंड फ्लिपकार्ट दोनों जगह पे मिल जाएगा। मैंने इसको स्पेशली अमेजॉन से बाई किया है because Flipkart का जो आफ्टर सेल सर्विस है वो भी बहुत ज़्यादा खराब हो गया। अगर कोई भी प्रोडक्ट आपको डैमेज मिलता है तो वो रिप्लेसमेंट देने में बहुत ज़्यादा नाटक करते हैं। तो मैं सौ पचास रुपये बचाने के चक्कर में अपना सिरदर्दी नहीं पालना चाहता था, इसलिए मैंने दोनों प्रोडक्ट्स को अमेजॉन से बाई किया है। जो क्रॉम्पटन वाला room heater है उसका भी रिव्यू जल्दी आपको चैनल पर देखने को मिल जाएगा। जैसे ही वो वाली वीडियो बन जाती है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका भी वीडियो का लिंक डाल दूंगा। एंड ये दोनों प्रोडक्ट्स अगर आपको कोई भी बाई करना हो तो दोनों का ही प्रोडक्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों का लिंक मिल जाएगा, आप जाके वहां से बाई कर सकते हो। तो गाइस जैसे ही आप डब्बे को अनबॉक्स करोगे सबसे पहले आपको मिल जाएगा ये उषा का room heater एंड नीचे में आपको मिल जाएगा एक यूजर मैनुअल गाइड जिसमें आपके सारे इन्फॉर्मेशन दिए हुए हैं कि कौन सा बटन किस तरीके से काम करता है, क्या क्या उसके फीचर्स हैं, कितना बिजली कंज्यूम करेगा कौन से मोड में। एंड साथ में आपको सबसे आखिरी पेज में एक वारंटी कार्ड का भी मिल जाता है, तो आपका अगर एक साल के अंदर में कुछ खराब भी होता है तो आप आराम से वारंटी भी क्लेम कर सकते हो। बात करें इसके overall build quality and design के बारे में तो आपको डेढ़ मीटर लंबा इसके अंदर में तार मिल जाता है। केबल की क्वालिटी काफ़ी ज़बरदस्त है, आप पंद्रह सोलह घंटे भी लगातार चलाते हो कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। मैं पर्सनली चार दिन से इसको यूज़ कर रहा हूँ, रोज़ पंद्रह से सोलह घंटे मेरे घर में ये चलता रहता है। प्रॉपर तरीके से बहुत ज़्यादा हार्डकोर मैंने इसको टेस्ट किया हुआ है। एंड यहाँ पे अगर बात करें इसके डिज़ाइन के बारे में तो ये जो हैंडल आप देख रहे हो इसको आपको ऑपरेट करते हुए एक चीज़ का ख्याल रखना है कि अगर आप इसको काफ़ी देर से यूज़ करो तो ये जो सेक्शन आप ग्रे वाला देख रहे हो ये काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है। तो वैसे कि इसमें आपकी उंगलियाँ ना जले, आपको इसको इस तरीके से उठाना है, बहुत ज़्यादा हाथ अंदर करके या इस तरीके से आपको नहीं डालना, उंगलियां नहीं सटनी चाहिए। ऊपर में बस इस तरीके से पकड़ना एंड then आपको उठा के इसको कहीं पे भी अगर एडजस्ट करना है तो करना, नहीं तो हाथ जल सकता है। एंड यहाँ पे आपको उषा की ब्रांडिंग मिल जाएगी, मॉडल नंबर यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे आपको मिल जाएगा एलईडी इंडिकेटर, जिससे आपको पता चलता रहेगा कि अभी आपके इस room heater के अंदर में करंट आ रहा है कि नहीं। यहाँ पे आपको दो मोड्स मिल जाएंगे पंखे के, एक आपको बाईस सौ आरपीएम पे चलता है, जैसे आप नीचे करोगे तो चौबीस सौ आरपीएम पे हो जाता है। ये उन्नीस वाट बिजली कंज्यूम करेगा, ये बाईस वाट बिजली कंज्यूम करता है। यहाँ पे आपको छह मोड्स मिल जाते हैं अपने room heater को आप जिस हिसाब से यूज़ करना चाहते हो। अभी फिलहाल देखो ये ऑफ है, ये जो व्हाइट वाला डॉट बना हुआ है इसके सामने में, इसका मतलब अभी ऑफ है। जब ये ब्लू वाला पंखा इसके सामने आता है इसका मतलब ये सिर्फ ठंडी हवाएं फेंकेगा, जो हीटिंग कॉइल है ये ऑफ रहेगा, सिर्फ पंखा इसका चलता रहेगा। सेकंड मोड में आपको यहाँ पे जब आप आते हो तो ये 665 वाट का बिजली जो है तब कंज्यूम करेगा। इसके बाद जब आप सेकंड मोड पे आते हो तो 1330 वाट ये बिजली कंज्यूम करेगा। एंड जब आप थर्ड मोड पे जाते हो तब ये 2000 वाट का जो बिजली है वो कंज्यूम करेगा। दोनों साइड में जो आपको वेंट दिखाई दे रहा है यहीं से ये ठंडी हवाओं को अंदर की तरफ खींचता है एंड इसके अंदर में जो पंखा लगा हुआ है ये फिर इसको बाहर की तरफ आगे फेंकता है। एंड यहाँ पे जो हीटिंग कॉइल लगा हुआ है इसके मदद से जब हवाएं जब टकराती हैं इस हीटिंग कॉइल में तो फिर गर्म होकर हवाएं बाहर निकलती हैं। तो आपको ध्यान ये रखना है कि आपको गलती से भी इसका जो हवा का फ्लो है इसको ऑब्स्ट्रक्ट नहीं करना, किसी भी चीज़ से इसको ढकना नहीं है, नहीं तो फिर आग लग सकता है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखने का ज़रूरत है। नीचे की तरफ में आपको यहाँ पे स्टैंड मिल जाता है, अच्छा खासा ये आपको ऑलरेडी हाइट बना के दिए रहेगा। एंड अगर आप चाहते हो कि थोड़ा सा आपको और ऊपर चाहिए, सपोज करो कि इसको आपने ज़मीन के नीचे में रखा हुआ है, फर्श पे रखा हुआ है, एंड आप कुर्सी इसके सामने में लगा के बैठे हुए एक फीट के दूरी पे, तो ये आपके पूरे अच्छे खासे बॉडी पे पूरा हवा फिर फेंकता है। नीचे में आपको कुछ इस तरीके का डिजाइन देखने को मिल जाएगा एंड यहाँ पे सारे लेग्स वगैरह दिए गए हैं, पूरा मेटल का कंस्ट्रक्शन है यहाँ पे नीचे में। एंड पीछे में यहाँ पे फिर इसके पावर रेटिंग के बारे में सारा डिटेल यहाँ पे इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। क्यूआर कोड भी यहीं पे आपको मिल जाता है एंड एक आपको हॉलमार्क मिल जाता है जिससे आपको पता चलेगा कि ये जेन्युइन प्रोडक्ट है कि नहीं। अब गाइस काफी देर से आप इस मशीन को मेरे टेबल के ऊपर में देख रहे हो, तो इस मशीन की मदद से आप अपने घर के टेम्परेचर एंड ह्यूमिडिटी को एकदम लाइव ट्रैक कर सकते हो। साथ में मिनिमम कितना गया था, मैक्सिमम कितना गया था, वो भी सारा डेटा ये ट्रैक करके बताता है। इसका डिटेल रिव्यू आपको चैनल पे मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसके वीडियो का भी लिंक मिल जाएगा। तो बात करें अगर इसके रीडिंग के बारे में, तो यहाँ पे आप अगर ध्यान से देखते हो तो आपको दिखाई देगा कि सत्ताईस डिग्री मैक्सिमम दिखा रहा है, मिनिमम गया था बाईस डिग्री। तो ये बाईस डिग्री जो मिनिमम दिखा रहा है ये तब गया था जब मेरे घर के बाहर में जो एटमॉस्फेयर में जो टेम्परेचर था वो दस डिग्री तक गिरा था। तो room heater बहुत ही अच्छे तरीके से मेरे कमरे को गर्म किए हुए था, पूरे रात भर मैंने इसको जला के रखा हुआ था। एंड लास्ट वाले वीडियो पे किसी सब्सक्राइबर का कमेंट भी आया था कि जब टेस्टिंग मैंने लास्ट वाले वीडियो में किया था तो उसने बोला था कि ये साइड में तुमने रखा हुआ है जिसकी वजह से रीडिंग गलत आ रहा होगा। एक चीज़ समझो कि जो हवाएं हैं ये बाहर की तरफ इधर की तरफ फेंक रहा है एंड यहाँ पे जो वेंट बना हुआ है साइड में ये आपको हवा सक करेगा तो यहाँ से ठंडी हवाओं को खींचेगा। फिर भी किसी भी तरीके का डाउट ना हो तो मैंने क्या किया था कि इसको अपने टेबल पे ही रखा हुआ था चार दिन से। जब तक मैंने इस वाले मशीन को टेस्ट किया तब तक ये मेरे पूरे टेबल पे ही चार दिन से पड़ा हुआ था। एंड इसको मैंने अपने कमरे के दूसरे एंड में रखा था ताकि किसी भी तरीके का एरर ना हो, ताकि आपको एक पीस ऑफ माइंड हो एंड किसी भी तरीके का कंफ्यूजन ना हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हो डिटेल्स जो है आपको काफ़ी अच्छे तरीके से एनफ मिल जाएंगे। अब मैं आपको इसको प्रॉपर तरीके से ऑन करके दिखा देता हूँ कि कितना ज़्यादा ये नॉइज़ करता है। तो अभी ये सिर्फ उन्नीस वाट बिजली ही कंज्यूम कर रहा है, अभी जो सिर्फ ठंडी हवा ये फेंक रहा है। एंड यहाँ पे अगर मैं इसको स्विच कर देता हूँ चौबीस सौ आरपीएम पे तो आप नोटिस कर सकते हो जो नॉइज़ है वो एक विंडो एसी जो है उससे भी काफ़ी कम ये नॉइज़ कर रहा है। तो आप आराम से रात में इसको यूज़ करते हुए सोओगे भी तो भी आपको कोई ज़्यादा डिस्टर्बेंस नहीं होगा। तो गाइस आपको ये room heater कैसा लगा मुझे डेफिनेटली कमेंट करके बताना। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका बेस्ट बाय लिंक मिल जाएगा, खुद के लिए जाके वहाँ से बाय कर सकते हो। क्रॉम्पटन वाले का वीडियो जैसे बन जाता है मैं उसका भी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालूंगा, आपको जो भी बाय करना हो खुद के लिए आप जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से बाय कर सकते हो। तब तक के लिए अपना ध्यान रखो, bye bye and peace out.